हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज आपके साथ मैं और एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन वाला mangalsutra लेके आई हूँ। दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। आप इस mangalsutra की डिज़ाइन को घर पर आसानी से बना सकते हो। यहाँ पर मैंने mangalsutra बनाने के लिए गोल्ड मोती लिया है। यहाँ पर मैंने क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती लिया है। यहाँ पर मैंने छोटे वाले इस तरह के पीले वाले मोती लिया है पुरोने के लिए धागा। यहाँ पर हमें लेना है एक बड़ा वाला गोल्ड मोती इस तरह का। यहाँ पर हमें लेना है पेंडेंट। यहाँ पर आप कोई भी पेंडेंट ले सकते हो। मैंने यहाँ पर इस तरह का पेंडेंट लिया है। यहाँ पर पहले हमें लेना है धागा। धागे को इस तरह से फोल्ड करते हुए डबल लेयर धागा लेना है। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर आप अपने हिसाब से धागा ले सकते हो। यहाँ पर मैंने इस तरह से फोल्ड करके इतना धागा लिया है। यहाँ पर आप अपने गले के हिसाब से आपको जितना लॉन्ग mangalsutra चाहिए आप वहाँ पर इतना धागा ले सकते हो। यहाँ पर पीछे कट लगाकर इस तरह से बांध दिया और आगे धागे को यहाँ पर हमें अलग-अलग कर लेना है। दोनों धागों को यहाँ पर हमें सुई से बांध लेना है। यहाँ पर मैंने सुई में सिलाई वाला धागा पूरा लिया है। यहाँ पर हमें दोनों धागों में इस तरह से बांध लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों को सुई से बांध लिया। अभी हमें एक क्रिस्टल वाला ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने एक सुई में इस तरह से ब्लैक मोती पुरो लिया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरे सुई में भी ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें एक सुई में पीला वाला मोती पुरो लेना है। इसी तरह से यहाँ पर भी हमें दूसरे धागे में भी पीला वाला मोती पुरो लेना है। ये देखिए यहाँ पर अभी हमें एक गोल्ड मोती लेना है। इसे इस तरह से पुरो लेना है। इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरह से पकड़ा है, इसी तरह से पकड़ना है। और ये वाली सुई से हमें यहाँ पर इस तरह से मोती में से पुरो लेना है और ऊपर की ओर इस तरह से ले जाना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लेना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में क्रिस्टल वाला ब्लैक मोती पुरो लेना है। यहाँ पर हमने दोनों धागों में इस तरह से ब्लैक मोती पुरो लिया है। फिर से यहाँ पर हमें पीला वाला मोती पुरो लेना है। इसी तरह से ये धागे में भी हमें पीला वाला मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें एक गोल्ड मोती लेना है। फिर से इसी तरह से पुरो लेना है। धागे को इसी तरह से पकड़ना है ताकि हमारा सुई धागे में फंसे ना। इस तरह से पुरो लेना है और दोनों धागों को इस तरह से खींचते हुए ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से इसी तरह से यहाँ पर हमें मोतियों को पुरो लेना है। फिर से यहाँ पर हमें दोनों धागों में पीला वाला मोती पुरो लेना है।
यहाँ पर हमें दोनों धागों में ब्लैक और पीले मोती पुरो लेना है। फिर से इसी तरह से एक गोल्ड मोती लेना है, फिर से इसी तरह से पुरो लेना है। आप देख सकते हो मैंने किस तरह से पुरोया। इसी तरह से यहाँ पर हमें बराबर मोतियों को पुरोते जाना है। यहाँ पर हमें मोतियों को इसी तरह से पुरोते हुए आगे डिज़ाइन को बढ़ाते जाना है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो। आपको जितना लॉन्ग mangalsutra चाहिए यहाँ पर आप आगे इस तरह से मोतियों को बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर हमने इतना ही डिज़ाइन को बना लिया है। अभी हमें दोनों सुई को मिलाकर एक बड़ा वाला गोल्ड मोती पुरो लेना है। तो आप देख सकते हो मैंने किस तरह से यहाँ पर मोतियों को पुरो लिया है। यहाँ पर अभी हमें पेंडेंट को लगा लेना है। तो बहुत ही खूबसूरत यहाँ पर हमारी डिज़ाइन बनकर तैयार है। यहाँ पर हमें इसी तरह से दूसरी साइड भी बना लेना है। यहाँ पर मैंने दूसरी साइड भी बना लिया है, इसे भी हमने पेंडेंट को लगा लिया है। यहाँ पर अभी हमें ये साइड भी पेंडेंट को लगा लेना है। तो यहाँ पर हमें दोनों सुई को इस तरह से पेंडेंट में पुरो लेना है। यहाँ पर हमें सुई को निकाल देना है। इस तरह से बीच में से पकड़ते हुए यहाँ पर हमें पीछे वाली साइड इस तरह से पुरो लेना है। आप देख सकते हो मैंने किस तरह से पुरोया है। इस तरह से यहाँ पर हमें आहिस्ता से ऊपर की ओर खींचना है। यहाँ पर हमारा पेंडेंट अच्छे से फिक्स हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर अभी हमें मोतियों को पेंडेंट की ओर लाना है इस तरह से।
यहाँ पर अभी हमारा दोनों साइड पेंडेंट को लग चुका है। अभी हमें पीछे स्क्रू लगा लेना है, तो मैंने इस तरह का स्क्रू लिया है। यहाँ पर हमें दोनों साइड स्क्रू को लगा लेना है। यहाँ पर हमें पीछे सुई को बांध लेना है, स्क्रू को परो लेना है। ये देखिए इस तरह से सुई को निकाल देना है। यहाँ पर अभी हमें स्क्रू के बराबर अच्छे से नॉट लगा लेना है। ये देखिए इस तरह से पकड़ते हुए यहाँ पर हमें अच्छे से नॉट लगा लेना है। यहाँ पर हमने स्क्रू को लगा लिया, एक्स्ट्रा धागा हमें कट कर देना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा स्क्रू लग चुका है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरी साइड भी स्क्रू को लगा लेना है। यहाँ पर हमने दोनों साइड स्क्रू को लगा लिया है। तो यहाँ पर हमारा आज का बहुत ही खूबसूरत पट्टी mangalsutra design तैयार है। दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो आपको आज की मेरी mangalsutra की डिज़ाइन कैसे लगी आप मुझे कमेंट करना, और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। बहुत ही आसानी से ये डिज़ाइन आप घर पर बना सकते हो। आपको और भी mangalsutra design सीखना हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो। मैंने बहुत से खूबसूरत mangalsutra की डिज़ाइन शेयर किया हुआ है।